हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है श्याम और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल cookinggyan। तो आज हम बनाने वाले हैं मैदे से काजू पारे, जिसकी रेसिपी मैं बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा और आप घर पर भी आसानी से बना सकते हैं काजू पारे। देखिए कितने परफेक्ट, एकदम अच्छे और भुरभुरे बने हुए हैं। आप भी बिल्कुल ऐसे ही घर पर बना सकते हैं। देखिए, हमें इसे बनाने के लिए सबसे पहले 250 ग्राम तो मैदा लेना है। मैं हमेशा वेट के हिसाब से बताता हूँ, आप इसको फॉलो करें। मैदा लेना 250 ग्राम, अजवाइन एक टीस्पून, अजवाइन ऑप्शनल है। हम इसमें डालेंगे नमक आधा टीस्पून और सोडा एक पिंच। इसमें एक चुटकी सोडा डालेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे 60 एम एल घी गर्म करके हल्का, और 70 एम एल इसमें पानी ऐड करेंगे। उसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये हमारा डो एकदम परफेक्ट तैयार है। हमें इसमें और कुछ भी नहीं करना है। अगर आपको लगे कि थोड़ा ये इसका डो टाइट है तो आप इसमें हल्का सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, हल्का हल्का, ज़्यादा मत करिए नहीं तो ढीला हो जाएगा। अब हमें डो को 10 मिनट के लिए रख देना है ताकि ये अच्छा सेट हो जाए। तब तक ये सेट होगा तब तक हम इसका मसाला बना लेते हैं। तो चलिए अब इसका मसाला बना लेंगे। देखिए बिल्कुल ऐसा रखना है आपको इसका डो। मसाले के लिए सबसे पहले हमें चाहिए आमचूर एक टीस्पून, एक टेबल स्पून आमचूर, और साथ में हमें चाहिए सादा नमक और काला नमक एक टीस्पून, एक टीस्पून नमक सादा, एक टीस्पून काला नमक। साथ में चाहिए आधा टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर। देखिए मेरे पास काली मिर्च पड़ी हुई थी तो मैंने इसके पीस लिया था। और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहे तो इसमें और अलग मसाला जो आपको पसंद है वो भी इसमें डाल सकते हैं। चाहे तो आप इसमें मैगी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको वो पसंद है तो आप मैगी मसाला भी यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, वो भी इसमें अच्छा टेस्ट देगा। देखिए एकदम परफेक्टली तैयार है हमारा मसाला। हमारा डो भी एकदम सेट हो गया है।
देखिए, हम इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे और फिर इसको बेल कर काजू शेप कट करेंगे। देखिए, काजू परफेक्टली बनाने के लिए हमें इसको बेलना है। ध्यान नहीं, हमें इसे ज़्यादा नहीं बेलना, हल्का मोटा रखेंगे। इसको हमें ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है। सबसे पहले हम इसको बेल लेते हैं, उसके बाद मैं आपको चेक करा लेता हूँ इसको कितना रखना है। ये देखिए, बिल्कुल इतना ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला। अब इसे काटने के लिए फर्मा चाहिए होता है, जो कि सबके पास नहीं होता, इसलिए हम एक बोतल का ढक्कन यूज़ करेंगे। कोई भी बोतल का ढक्कन हो, हम उससे आसानी से इसे कट कर लेंगे। ये देखिए, आपको ऐसे कट कर लेना है। ये देखिए, मैं आपको चेक कराता हूँ। देखिए, हाफ मून एकदम अच्छे से परफेक्टली कट गया है। आपको ऐसे ही पूरे ऐसे ही काटनी है, है ना, एकदम परफेक्ट ट्रिक काजू मून बनाने के लिए। देखिए कितने अच्छे से कटिंग हो रही है। अब हमें पूरी काजू काट कर रख लेनी है फ्राई करने के लिए। चलिए, ये देखिए मैंने सारा कट कर लिया है। देखिए एकदम परफेक्टली कितने अच्छे लग रहे हैं कट रहे हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हमें लेना है रिफाइंड ऑयल। अगर आपके पास रिफाइंड ऑयल कम है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके इसको फ्राई कर लें। मेरे पास अवेलेबल है तो मैं इनको एक साथ फ्राई कर लूँगा। ध्यान रहे, जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तो हमें काजू इसमें डालकर देख लेनी है कि अच्छा तेल गर्म हुआ या नहीं हुआ। ये देखिए, अब हमारा तेल एकदम परफेक्टली गर्म है। हम इसमें काजू ऐड कर देंगे। और ध्यान नहीं, जब हमारी हमारा तेल इतना गर्म हो तो आप फ्लेम को ऑफ कर दें। उसके बाद काजू को ऑयल में डालें और जब काजू अपने आप ऑयल से ऊपर आ जाए तो आप फ्लेम को हाई कर दें।
ये देखिए काजू हमारी ऊपर आ चुकी है और फ्लेम एकदम हाई है। अब हम इसको फ्राई करना है। हमें इसको दो से तीन मिनट तक के लिए ऐसे ही सिकते रहना है, हमें छेड़ना नहीं है। देखिए जब हमारी काजू एकदम परफेक्टली कड़क होना स्टार्ट हो जाएगी तब हमें इसको चलाना है। अगर हम छोड़ते इसको चला देंगे तो ये काजू टूट भी सकती है और घुल भी सकती है। देखो अब काजू का कलर ब्राउन होना स्टार्ट हो चुका है। हमें काजू को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है, उसके बाद हमें इसे निकाल लेना है। देखिए फ्लेम को हाई रखना है आपको, लगातार चलाते रहें। देखिए कितनी अच्छी परफेक्ट एकदम कलर आ चुका है, लेकिन अभी हम तो इसे थोड़ा और फ्राई करेंगे
और हमें इसे लगातार चलाते रहना है ताकि जो इसका कलर है वह एकदम ब्राउन आए, जिसे बादामी कलर बोलते हैं, एकदम परफेक्ट। और जब हम आपको लगे कि इसका कलर अच्छे से आ गया है तो फ्लेम आप ऑफ कर दें और थोड़ी देर तक, क्योंकि इसका कलर नीचे निकालने के बाद भी और थोड़ा आता है। अब हम इसे निकाल लेंगे। निकालने के बाद हमें एकदम तुरंत इसके ऊपर मसाला डालना है ताकि वो अच्छे से इस पर चिपक जाए, क्योंकि अगर आप निकालने के बाद पाँच से दस मिनट बाद वेट कर कर मसाला डालते तो उस पर चिपकेगा नहीं, क्योंकि निकालने के साथ में ही एकदम इस पर ऑयल लगा रहता है और वो अच्छे से मसाले को अब्जॉर्ब कर लेगा। आप घर पर काजू एक बार ट्राई ज़रूर करें बनाकर, ये बहुत अच्छी और बहुत टेस्टी बनती है। बार बार दुकान से नाश्ता लाने का झंझट ख़त्म। तो आप बनाकर घर पे ज़रूर रखें। ये देखिए एकदम परफेक्ट कितनी अच्छी बनी है। आप इसको किसी कांच के जार में या अदरवाइज़ कोई और आपके पास बॉक्स पड़ा हो, डब्बा प्लास्टिक टाइप, उसमें भी आप इसको डालकर रख सकते हैं। ये काफ़ी लंबे समय तक आराम से चल जाएगा। ये देखिए एकदम काजू हमारे रेडी है।